अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips. Train में हम सभी सफर करते हैं और हमें बिल्कुल भी टेंशन नहीं होती है, जितना भी हम सामान ले जाना चाहें हम ट्रेन पे ले जा सकते हैं। लेकिन अब आपकी जेब होने वाली है ढीली। अब हवाई यात्रा की तरह अगर आप ट्रेन में एक्स्ट्रा लगेज लेके जाते हैं जो कि तय सीमा होगी तो आपको देना पड़ेगा छह गुना तय सीमा से ज्यादा चार्जेस। तो जी हाँ, आज आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो पॉज करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। जी हाँ, Indian railway की इकाई IRCTC ने यह अनाउंसमेंट कर दिया है कि अगर अब आप तय सीमा से ज्यादा सामान लेके जाते हैं तो आपको छह गुना तय सीमा के जो चार्जेस हैं उससे आपको देना पड़ सकता है किराया। और लगेज के लिए जो न्यूनतम शुल्क मतलब मिनिमम जो रेट रखा गया है वो थर्टी रुपीज रखा गया है। तो आइए अब जानते हैं कि आप कितना फ्री सामान लेके जा सकते हैं class wise. AC first class में आप 70 kg तक फ्री में सामान लेके जा सकते हैं। AC 2-Tier में 50 kilogram, AC 3-Tier, chair car और sleeper में आप 40 kg तक सामान लेके जा सकते हैं और सेकंड क्लास में आप 35 kg तक सामान लेके जा सकते हैं। इसमें जो मैंने आपको वेट बताया इसमें आपका फ्री सामान इंक्लूड होगा। हो सकता है आपका बैग हो, हो सकता है एक्स्ट्रा में आपकी पर्स हो, कुछ भी वो इंक्लूड होगा। और अगर आप लिमिट से ज्यादा सामान लेके जाना चाहते हैं तो आप ट्रेन के चलने से 30 मिनट पहले आप जाके प्री बुकिंग करा सकते हैं। कहां पे? बुकिंग काउंटर पे। और सेम चीज अगर आपको पता है ये चीजें होने वाली हैं तो आप ट्रेन टिकट बुकिंग के टाइम पे भी ये चीज आप करा सकते हैं। Ministry of railway ने ट्वीट भी किया है, अगर सामान होगा ज्यादा तो सफर का आनंद होगा आधा। अधिकतम सामान लेकर यात्रा ना करें। अधिकतम सामान होने पर पार्सल कार्यालय में जाके सामान को बुक करें। तो जी हाँ, जल्दी आपकी जेब ढीली होने वाली है और आपको अब ये देखना पड़ेगा जब भी आप सफर कर रहे हैं। मेरे समझ से ये सब लोग इसको नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनिशियल स्टेज पे ये काफी ज्यादा दिक्कत भरा होगा। जो लोग बुकिंग करते हैं कहाँ पे किसी भी थर्ड पार्टी वेंडर से या फिर जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं होगी उनको काफी ज्यादा दिक्कत होने वाली है, या फिर जो सफर कम करते हैं उनको भी काफी ज्यादा दिक्कत आने वाले वक्त में होने वाली है। तो इसके लिए कुछ और भी रेलवे को कदम उठाना चाहिए जैसे कि ये सारे लोगों को अवेयर हो सके, अवेयरनेस फैल सके और लोगों को पता चल सके। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Indian railway की ये चौंकाने वाली खबर है और जिससे काफी ज्यादा दिक्कत आने वाली है।